नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, हमारे ब्रह्मांड में ग्रह अपनी चाल बदलते रहते हैं और इसी क्रम में इस बार यानी कल के दिन सोमवार के दिन, वैसे तो सोमवार आज ही एक तरह से कहें तो, तो आज के दिन गजकेसरी योग बन रहा है और ग्रह नक्षत्र अपनी गति फिर से बदल रहे हैं और इस बार चंद्रमा सिंह राशि से तुला राशि तक जाएंगे और गजकेसरी योग बन रहा है जो कई राशियों में धन लाभ का योग बना रहा है। और हम वो आठ लकी राशि कौन से हैं ये हम आपको बतलाएंगे। वैसे तो हम बारहों राशि के बारे में बतलाएंगे, आप खुद अपनी राशि के बारे में जान लें आपके राशि में ये क्या फल मिलने वाला है। तो मेष से लेकर मीन राशि तक कैसा रहेगा इस गजकेसरी योग का प्रभाव। सबसे पहले मेष राशि। दोस्तों, इसका प्रभाव पूरे एक सप्ताह तक रहेगा, यानी सोमवार से लेकर अगले सोमवार तक, सात तारीख से लेकर करीब चौदह तारीख तक। आप ध्यान से सुन लें। मेष राशि, यह सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कई टेंशन से आपको मुक्ति मिलेगी और कार्य से जुड़ी हुई अगर आप बिजनेसमैन हैं तो यहाँ पर आपको शुभ परिणाम मिलेंगे और जॉब में है तो हो सकता है प्रमोशन हो, यानी नए अवसर आपके लिए खुल जा रहे हैं, मार्ग नए अवसर के। हो सकता है आप किसी जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जॉब मिल जाए, उच्च पद मिल सकता है। गजकेसरी योग दोस्तों होता ही ऐसा है। अगर आप विवाह के योग्य हैं तो आपका विवाह तय हो सकता है। साथ ही आर्थिक स्थिति में पूरा सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप बुद्धि और वाणी से पैसा कमाइएगा, साथ ही मान सम्मान भी मिलेगा। अगर आप कोई पुरानी बीमारी है तो उससे भी छुटकारा मिलेगा। शारीरिक परेशानियां कम होंगी। यानी ये पूरा सप्ताह आठ दिनों के लिए जो गजकेसरी योग है वो पूरे आठ दिन तक आपको शुभ फल की प्राप्ति कराते रहेंगे। अब हम बात कर लेते हैं वृष राशि की। वृषभ राशि वालों, इस सप्ताह आपको मिला जुला फल धन लाभ होगा। आर्थिक स्थिति हालांकि ये जो पहला सप्ताह आपका बीता इसकी अपेक्षा ये इस यहाँ पर आपकी अच्छी रहेगी dusra saptah में, यानी धन आएगा। सप्ताह की शुरुआत में हो सकता है आपको मौके मिले नया काम में बदलाव करने की, पर आप मत कीजिएगा।
और साथ ही व्यापार और नौकरी में आपको बड़ा पद मिल सकता है, ये एक अच्छा शकुन है और वैवाहिक प्रस्ताव भी आपको मिलेंगे। साथ ही विवाह तय होने के भी योग बने हुए हैं और बीमारियों से छुटकारा मिलेगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। दोस्तों, ये जो परिवर्तन हो रहा है बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। नौकरी और जो भी अभी आपके हालात चल रहे हैं वो आपके पक्ष में आएंगे। कोई बड़ी जिम्मेदारी भी आपको मिल सकती है। साथ ही चंद्रमा के चौथे भाव में आने से अभी इस सप्ताह की शुरुआत में थोड़े से आपको कार्य में रुकावट महसूस हो सकते हैं, पर सप्ताह खत्म होते ही शनिवार, शुक्रवार, शनिवार के लगभग में आपके रुके हुए काम पूरे होने लगेंगे, यानी आपके लिए थोड़े से डाउन वाले हैं। सुख मिलेगा, सुख में कमी नहीं आएगी और सेहत को लेकर आप लापरवाही मत कीजिएगा, वरना कोई भयंकर छोटा सा चीज़ भी बड़ा जख्म दे सकता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों, अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं, आपका विवाह तय हो सकता है। साथ ही व्यापार में लाभ होगा और धन लाभ, अच्छा खासा धन लाभ होगा, क्योंकि ये समय आपका पहले सप्ताह की अपेक्षा ज़्यादा अच्छा है। वैसे भी गजकेसरी योग एक सप्ताह तक आपको धन धान्य से भर रहा है। धैर्य से आप काम कीजिएगा, योजना बनाइएगा, फिर उस पर अमल कीजिएगा। इससे क्या होगा, आपका सफलता का परसेंट बढ़ जाएगा। इस समय आपका कोई फैसला गलत भी हो सकता है। साथ ही आपको इस समय हो सकता है किसी गुप्त विद्या में, रहस्यमयी विद्या में रुचि बढ़े आपकी, यात्रा कर सकते हैं, मन प्रसन्न रहेगा और अपने इष्ट के प्रति, भगवान के प्रति, धर्म के प्रति आपकी रुचि बनी रहेगी। आपके जो भी कार्य अटके हुए थे वो पूरे होंगे, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर सावधान रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर पुराने रोग अक्सर देखा गया है, घुटने वगैरह की बीमारियां यहाँ पर कर्क राशि वालों को हो जाती है तो परेशान कर सकता है। तो संभल कर रहें, डॉक्टर के संपर्क में रहें। अब हम बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों, ये जो गजकेसरी योग बन रहा है आपके लिए धन लाने वाला है, यानी धन आता रहेगा। धैर्य से लेकिन काम लीजिएगा। कहीं भी आप पैसा अगर निवेश किए हैं तो आपको लाभ मिलता रहेगा। और आपने अगर शेयर मार्केट, म्यूचुअल फंड में निवेश किया है तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है, आपको पूरा फायदा होगा। क्योंकि चंद्रमा आपकी राशि में होगा इसलिए इसका फायदा आपको ज़्यादा होगा। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ है, आप जब भी वाहन चलाते हैं या कहीं सफ़र करने कर, कर रहे हैं तो सावधानी रखिएगा और अपनी पत्नी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा। हो सकता है इस समय आपके जो अनजाने से डर थे, कोई परेशानियां थी, वो समाप्त तो होगी ही, लेकिन मसालेदार खाने, चटक मटक खाना जो होता है टेस्टी सा, वो इस समय मत खाइए।
अक्सर लोग ठंड के मौसम में ज़्यादा टेस्टी खाना खा लेते हैं, ज़्यादा मसाला तेल खा लेते हैं, मत खाइएगा आप। कन्या राशि वालों की बात करते हैं। कन्या राशि वालों, आप कर्म कीजिए, फल की आप चिंता मत कीजिए, क्योंकि ये सप्ताह बहुत शुभ रहने वाला है। नई नौकरी के योग बन रहे हैं, आपके रिश्ते प्रगाढ़ होंगे और इसके साथ ही आपके जो रिश्ते बिगड़ चुके हैं वो भी ठीक हो गए। यानी लव लाइफ में अगर कोई झगड़ा मनमुटाव चल रहा है तो बहुत अच्छा है। वैवाहिक जीवन में शांति आएगी, खुशहाली आएगी, मुकदमों में विजय प्राप्त होगी, धन लाभ तो हो ही रहा है या सुख साधन की वृद्धि होगी। आप यात्रा कर सकते हैं, लेकिन चोट चपेट से सावधान रहिएगा और संभल के रहिएगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि वालों, ये जो परिवर्तन हो रहा है ये आपके लिए बहुत शुभ समय लेके आया है। आप प्रगति कीजिएगा, जीवन के हर क्षेत्र में आगे बढ़ते जाइएगा। जो भी क्षेत्र में, जो भी चीज़ में आप हाथ डालिएगा वो सफलता देगा आपको। इस समय आपके घर में हो सकता है कोई मेहमान आए या आपके घर में नन्हे मुन्ने आ सकते हैं। बहुत अच्छे से योग बने हुए हैं, नए लोगों से मिलने के योग बन रहे हैं, धन लाभ तो होगा ही। साथ ही अगर आप जॉब करते हैं तो पदोन्नति के साथ ट्रांसफ़र, यानी शनिदेव अपनी कृपा भी दिखला रहे हैं आपके ऊपर। तो दोस्तों, गुप्त रूप से अगर कोई दुश्मन है तो उनसे सावधान रहिए, क्योंकि गुप्त दुश्मन इसमें आपको परेशानी दे सकते हैं। थोड़ी बहुत थकान हो सकती है क्योंकि काम का बोझ रहेगा, काम कीजिएगा तभी तो धन आएगा, तो इसलिए स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है आपको। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, आपको आपके जीवन साथी के माध्यम से धन लाभ होगा। दुश्मन आपके पैर के नीचे होंगे, आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा, लेकिन यहाँ पर थोड़े खर्चे होंगे, पर कार्य क्षेत्र में आपकी अच्छी खासी पैठ रहेगी। और अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा ध्यान देना है आपको। कोई भी आप नया काम शुरुआत करना चाहते हैं तो ये सप्ताह बहुत अच्छा है, आप कर सकते हैं, लेकिन साथ साथ अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है आपको और किसी भी वाद विवाद में मत पड़िएगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों, आपके लिए इस समय खर्चे थोड़े बढ़ेंगे और हो सकता है आप विलासिता के सामग्री पर खर्च करें, आराम तलब लाइफ जिएं, वहाँ भी खर्च होंगे, लेकिन आपका जो ये इस समय का जीवन है वो पूरा हर्षोल्लास से बिताएंगे, आनंद में रहेंगे और आप कार्य क्षेत्र में आप जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा उन्नति करेंगे। यानी कि यह समय बहुत अच्छा है, ये पूरा सप्ताह आपके लिए अच्छा है। आपके उच्चाधिकारी खुश रहेंगे। इस समय आप थोड़े से अपने क्रोध पर काबू रखिएगा, क्योंकि धनु राशि वालों के साथ अक्सर होता है ये थोड़े अनियंत्रित से हो जाते हैं, वरना आपका बिना बनाया हुआ कार्य बिगड़ सकता है और ज़्यादा परेशानी होने के कारण हो सकता है कमजोरी महसूस करें, इसलिए स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, हालांकि शुरुआती दिनों में थोड़ी सी आपको परेशानियां होंगी या हो सकते हैं लॉस भी हो जाए, लेकिन आपको उच्च पद मिलने के भी योग बने हुए हैं। यानी करीब बृहस्पतिवार शुक्रवार के दिन से समय आपका अच्छा हो जाएगा और यहाँ पर आपको किस्मत का साथ मिलेगा, लेकिन थकान और आलस्य भी रहेगा। और कोई पहले का कोई आपका बीमारी है या दर्द है तो वो यहाँ पर परेशान कर सकता है, इसलिए डॉक्टर के संपर्क में रहिएगा। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों, आपको शुभ समाचार की प्राप्ति होगी और बुधवार गुरुवार के दिन थोड़े से सावधान रहिएगा, अचानक धन हानि हो सकती है। धन लाभ हालांकि पूरा सप्ताह होता रहेगा, ये दो दिन अगर छोड़ दें तो। और नए प्रयास आप किसी भी कार्य में कीजिएगा तो यहाँ पर सफलता भी मिलेगी। आप इस सप्ताह वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, क्योंकि अक्सर कुंभ राशि वाले छोटी-छोटी बातों में लंबी सी इशू बना बना देते हैं। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, खर्च यहाँ पर हो सकता है, इसलिए नियंत्रण रखिए खर्च पे। फालतू के विवादों में भी मत फंसिएगा, क्योंकि आप हर तीसरे व्यक्ति की जो आपकी प्रॉब्लम होती है ना, वो यहाँ पर आपको फंसा सकता है। हालांकि चंद्रमा आपके दुश्मनों पर भारी रहेगा, पर फिर भी आप यहाँ पर संयम रखिएगा और गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है। कार्य क्षेत्र व्यवसाय में आपको सावधानी की आवश्यकता होगी। खुद पर भरोसा रखिए, किसी और पर भरोसा मत कीजिए, लापरवाही भी मत कीजिएगा। और कोई अगर आपका स्वास्थ्य गड़बड़ है तो सावधान रहें, डॉक्टर के संपर्क में रहें। तो दोस्तों, ये थी गजकेसरी योग का बारह राशि पर प्रभाव। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।